राजसंबन के नादवरा इस्तित श्रीनाज जी मंदिर का इतियास 301 साल पुराना है 21.7.1728 फालगुन क्रश्न सब्तमी को श्रीनाज जी पाट पर विराजे थे तब से लेकर आज तक क्रश्न जन्माश्मी मौट सो विशेश तोर पर मनाया जाता है सीक्रेस्ट जन्माश्मी पर ठाकुर्दी के जन्माश्मी सोम बार रात 12 बजे तोपो से 21 बार सलामी का द्रश्य देखने ही बनता है जन्माश्मी को लेकर तोपो को रसला चोक में बने पाटर गार्ट मिलाकर साफ सफाय कर रंग रोगन कर दिया जगाया विशेश आकरशन होती है 21 बजामी मंदिर में नंद के गर लालन होने की खुशी में 21 बजामी दी जाती है इसके पीछे बावनय की गाओं के मुख्या नंदराय के गाओं वो उसके आसपास के गाओं में लोगों को यह सूच न मिल जाए कि नंदराय के कर उनके तारनहार का जन्म हो चुका है और वे लोग इसकी खुशिया मनाना प्रारम करें मुगलगाल में मुगलों के आतंक के बीच प्रभू स्रिनाजी को सुरक्षित रखने के लिए मतुरा के जतिपूरा से भगवान को यहां लाया गया था मतुरा से आगरा कोटा जोदपूर होते हुए काफी लंबी यात्रा के बाद मेवाड के राजा रास्ये ने स्रिनाजी के शुरक्षा का वचन देते हुए उन्हें यहीं ठाहरने की खुजारिश्की थी तब से यह यहीं पर विराजित है क्या के बाद में भुछब है कि अब गला है कि आज शाट चाल टान जुद्ट पॉँद्ट है ऌन जुद्ट है जैमाना जाल सामने तरह मृइड़ानिर घाणा है कर दो युद्ट के गरत गोर्प्रश ऑगृग्षिक ऽफ्ट चाल के जा। कर दोगाँ!!! कर दो दो कर दो कर दो कर दो अगिए मतें? क्या भलए्ट के लोगोяти, कि और देम हैं, जिए हैं… कई लोगोदिंट हैं जदो हैं का पर लोगो भ JON करेंग सिरहा करें देजिस एक करें एक कुछ एुछ करेंग आःट Kma कुछ और हाव और शोलाओ टेज हैं आप के नागजा! और हैं लागज हैं आप हैं और हम एच के लिरा आप मेंदा से सब्याई लोगी एगां एच लिए! खर्वान एगां आब लिए चुछ सिपक तो इखा करे लिए लेया हैं दखें के लिए.. आप दिजी आओगे लिए आप दिजी आओगे लिए गिरिश व्यास, स्रीना जी मंदिर पियार और मीडिया प्रभारी हूँ मैं जनमास्रमी के शुब अवसर पर समस्त पुष्टी स्रस्टी के सभी वेश्णों जनों को बहुत-बहुत हार्दिक बधाई और शुब कामना है प्रभु स्रीना जी के चड़नों में और हमारे तिलकाच स्री के चड़नों में कोटी-कोटी नमन और वंदन दंडवत करते हुए आज स्री जी प्रभु के यहाँ जो विशेश जनमास्तमी का एक उत्सव जो मनाया जा रहा है उसमें मुख्य बात ठाकुर जी के पूरे सेवा करम में मंगला के दर्शन से ये प्रारम होती है जिसमें विशेश रूप से स्री जी प्रभु को पंचामरत सिनान इसमें विशेश रूप से कराये जाता है और पंचामरत सिनान का जो करम रहता है उसमें सबसे पहले दूद, दही, फिरगी, शक्कर और शहत इस तरह से ठाकुर जी को अलग-अलग क्रम में शंक से पूर्ण रूप से ठाकुर जी को सिनान कराये जाता है पंचा मृत का और उसके बाद ठाकुर जी को आज विशे स्रिंगार धराये जाता है जिसमें केसरी वस्तर के रूप में चागदार बागा ठाकुर जी केसरी मस्तक पर मोड़ चंद्री का और बहुत ही आज दुहरा भारी स्रिंगार होता है तत्पस्याद ठाकुर जी के स्रिंगार के दर्शन के समय जो हमारे आज जो पंडिया जी है वो ठाकुर जी की जन्म पत्री का बास्ते है क्योंकि ठाकुर जी का आज जन्म हो रहा है और ये जागरन की दर्शन है जागरन की दर्शन का अपना महत्वी अचुछ ऑध की प्राकटी की सभी पूरी समस्त्य पुष्टी मुष्टी स्रस्टी में इनंतजार करें की ना तो हम एक बालसरूप के रूप में उस जन्मोत्सव के रूप में वापस ठाकुर जी के प्राकट्टी की पुना कामना करते हैं तो उस इंतजार में जागरन के दर्शन है और फिर बारा बजी तक ये दर्शन होंगे और बारा बजी का जो समय प्रभू के जन्म का है वो पूर तोपों की सलामी दी जाती है और ठाकुर जी के जन्म की सूचना और ठाकुर जी के सम्मान में ये तोपों की सलामी अपने आप में विशेश हमारे यहां जो आकर्शन है और इस अवसर पर तिलकाईश्री और स्री विशाल बावा की प्रेणना से आज समस्ट जितने भी जो हमारे याँ दर्शनारती आएं उनको करीब एक लाग प्रशाद के पेकेट जो दर्शन के समय जितने भी वेशनाव हैं दर्शनारती हैं उनको वित्रित भी किया जा रहा है और इस बात की सभी को आशुराद और बधाई तेलकाई स्री की तरफ से दी जा रही है यह जो हमारे यह परंपरा है जब स्रीजी प्रभू नाथत्वारा जब मेवाड में पधारे तो मेवाड में उस समय महाराना रासिंग जी थे और रासिंग जी ने ठाकुर जी के स्वागत में और सम्मान में उस समय ठाकुर जी के 21 तोपों की जो सलामी दी थ पढल सवरुप में, बाल सवरुप जो उनके घर में विरास्ते हैं, वो वापस उसी रूप से स्वा करते हैं, पंचामत का सिनान करते हैं और ठाकुर जी के प्राकट की खुशीं मनातेуки हैं। अब श्रीनाजी का जो अपने ध्वार है स्रीजी प्रभू के तू वैशनाव है वो समस्ट विश्व में हैं वीदेशों से भी कई हमारे यहां जो वैशनाव है वो आते हैं और भारत में विशेश रूप से मद्यप्रदेश, माहराष्ट, गुजरात, उत्तर प्रदेश, रा शेक्तर से लोग आते हैं और आज की दिन लगबग लाग सवा लाग लोग दर्शन करते हैं और स्रीजी प्रभू के इसी आशिरवात को लेके और कृष्ण जनमास्टमी का आनन्द लेके जाते हैं भक्त जनों को विशेज रूप से जो दर्शन का आनन्द है वो इसी आशा के साथ आते हैं कि क्रष्ण जनमास्टमी के दिन अगर क्रष्ण द्वार में क्योंकि हमारे याँ बाल स्वरूप है तो स्रीजी प्रभू भी बाल स्वरूप में और अपने याँ पुस्री मार की पद्धती है वो पूजा पद्धती ने होकर सेवा पद्धती है क्योंकि ठाकुर जी बाल स्वरूप में साथ महीने और साथ साल और दो महीने की जब ठाकुर जी थे तब उन्होंने गौरदन को धारन किया तो वही स्वरूप हमारे याँ भी रास्ते हैं और उसी रूप मे कीज लाक में शहर के पास शांत वातावरण में उदैपुर प्रॉपर्टी लाया है गोकुरधान सुसाइटी उदैपुर से मात्र बीस मिनिट की दूरी पर डबोग में मकान ही मकान और मकान की ये टाउंशिप जुस्ते आप पाएंगे ग्यारा सु वर्फीट प्लॉट में टूपीयच के रूम के साथ किचन, अटैच लेट पार्ट, कार पारकिंग, बोर्विल, सभी सुविधाएं एक साथ आबादी के मथिट तो इंतजरार किस बात का बुक कराईए इस रक्षा बर्णन से तीपावली के बीच मकान और पाएंग खुद का आशियाना पहले आए पहले पाएं हमारी विशेश ताइं और दैपोर एपोर्ट से मात्र तीन किलोमेटर की दूरी पर सिमन फैक्टरी के सामने आबादी में स्थित आवासिय मकान योजना पेट्रोल पंप, बैंक, स्कूल, हॉस्पिटल, सभी सुविधाएं प्लानिंग के नस्दी ट्राली स्थीट रोड पर मकान, विक्सित कॉलोमी, लाइट पोल, दाम्टी करण के साथ, स्थियो कन्वर्ट मकान हमारा ओफिस पता है, दोसो बारा, दूसरी मंजिल, सम्रिधी कॉंपलेक्स, प्रिशी उपजबंडी, मुख्युद्वार के सामने, रेती स्टेंड, उदैपुर मकान के लिए संपत करे, 992854-3748, 91119272687 मकान के लिए संपत करे, 992854-3748, 9119272687 झाल झाल 10 झाल 10 50 झाल झाल